Hello everyone, मैं गौरी de-foodie में आपका स्वागत करती हूँ। आज की हमारी recipe है matar paneer. Matar paneer को बहुत तरीके से बनाया जाता है। आज हम अपने स्टाइल से matar paneer बनाना बताएंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब देख लेते हैं matar paneer बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा। दो बड़े प्याज जिसे मैंने मिक्सी की सहायता से पीस लिया है। दो बड़े टमाटर जिसे मैंने मिक्सी की सहायता से पीस लिया है। आप चाहें तो इसे ना पीसें, छोटे छोटे भागों में कट कर लें और प्याज को भी आप ना पीसें, छोटे छोटे भागों में कट कर लें। फाइव tablespoon oil, सौ ग्राम मटर और दो सौ ग्राम paneer, नमक स्वाद अनुसार, एक छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच जिंजर garlic और मैंने इसे मिर्च के साथ पीस दिया है, आधा छोटा चम्मच garam masala, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच paneer masala. आप चाहें तो किचन किंग भी डाल सकते हैं, अगर किचन किंग भी ना हो तो ना डालें। अब हम matar paneer बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें तेल डाल देंगे। तेल गरम हो गया है तो हम जीरा डाल देंगे। अब जिंजर, गार्लिक और मिर्च का पेस्ट डाल देंगे। अब प्याज का पेस्ट डाल देंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। अब हम मटर को बॉईल कर लेते हैं, जिससे कि मटर का कच्चापन निकल जाएगा।
मटर बॉयल हो गई है तो मटर को एक बाउल में निकाल लेंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो गया है तो टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। अब नमक डाल देंगे, हल्दी डाल देंगे, लाल मिर्च डाल देंगे, धनिया पाउडर डाल देंगे और paneer masala डाल देंगे। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक यह तेल ना छोड़ने लगे। अब ग्रेवी ने तेल छोड़ दिया है तो मटर डाल देंगे। अब हम पानी डाल देंगे। मैंने डेढ़ कप पानी डाला है। अगर आपको ग्रेवी गाढ़ी पसंद है तो कम पानी डालें और अगर आपको पतली पसंद है तो और डाल दें। अब इसके बॉल होने तक रुकेंगे। अब paneer डाल देंगे। इसे एक दो मिनट तक ढककर पकाएंगे। अब दो मिनट हो गए हैं तो इसे देख लेते हैं। अब हम garam masala डाल देंगे क्योंकि हमने खड़े मसाले का यूज नहीं किया है।
अब धनिया पत्ती भी डाल देंगे। यहाँ थोड़ा सा paneer कद्दूकस करके डाल देंगे, जिससे कि दिखने में अच्छा लगता है। अब हमारा matar paneer तैयार है। इसे अब सर्व कर सकते हैं।
तो देखा आपने matar paneer बनाना कितना आसान है। अगर आपको हमारी ये recipe पसंद आई हो तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करें और आप अपने एक्सपीरियंस कमेंट के ज़रिए हमें बताएं। धन्यवाद।